नमस्कार, हम सब कैसे हैं? Welcome back to my channel. आज बंगाली लोग का नवबो वर्ष है, तो Shuvho nobo borsho आप सभी के लिए और बहुत बहुत बधाई हो। नए साल आप लोग के लिए बहुत खुशियाँ लाए। आज मैंने पायस बना रही हूँ और चाइनीज़ हक्का नूडल्स बना रही हूँ। यूजुअली मैं जब टोरंटो जाती हूँ, ये इस तरह का खाना हम लोग उधर से खा कर आते हैं और साथ में भी लेकर आते हैं। लेकिन इस बार मम्मी को जब मैं छोड़ने गई थी, बहुत देर हो गई थी रात को। मैंने फिर इन नौ बजे मम्मी को ड्रॉप की थी और ये सब खाना लेते लेते ग्यारह बारह बज जाता, घर आते आते एक दो हो जाती। तो मैं उसीलिए घर पे आके ही एक वीक बाद मैं नूडल्स और चिली चिकन बनाई हूँ। उसके बाद हम लोग का आज long drive पे जाना है। खाना बनाने के बाद मैंने जल्दी से पैक कर ली हूँ और हम लोग सब तैयार तैयार होकर बैठी हूँ। घर से निकलते निकलते हम लोगों का शाम के छः बज गए हैं और ये ड्राइव सिराक्यूज़ जाने में दो घंटा लगता है। अरमानी और जोगी का पसंद था, आई मीन वो लोग सोच रहा था हम लोग सिराक्यूज़ में जाकर रेस्टोरेंट में खाना खाएंगे। मैं बोली कोई बात नहीं, हमारे साथ खाना रहने से मैं फ्रिज में रख दूंगी और हम लोग जाएंगे। आज काफ़ी सुंदर वेदर है, मौसम बहुत ही अच्छी है, कोई बारिश और स्नो नहीं है और हाईवे भी एकदम खाली खाली ही था। अरमानी पीछे में बैठा है गाड़ी के पीछे में और बैक सीट में जोगी ड्राइव कर रहा है और मैं सामने में बैठी हूँ वीडियो लेने के लिए। अरमानी ने बोल रहा था वो सामने में बैठेगा, लेकिन मैंने सामने में इसीलिए बैठी हूँ, इसमें मुझे ब्लॉग लेने में अच्छी लगती है और मैं अच्छी तरह से वीडियो ले सकती हूँ, क्योंकि पीछे में अगर मैं बैठूँगी तो साइड विंडो से ही मैं सिर्फ वीडियो ले सकती हूँ। Bahut din key badh ham log phir se long drive पे निकले हैं। पास्ट दो महीना जोगी अपना काम पे बहुत ही बिज़ी था और मम्मी भी हमारे साथ थी, तो हम लोग long drive पे नहीं जाते थे, ऐसा ही सिटी में हम लोग घूम लेते थे। देखिए अभी भी पेड़ पे पत्तियाँ, ज़्यादातर पेड़ में पत्तियाँ नहीं निकले हैं और कुछ कुछ पेड़ में छोटे छोटे हरे हरे पत्तियाँ निकल रहे हैं। आज हाईवे बिल्कुल खाली है, ड्राइव करने में भी अच्छा लगता है। मैं बोल रही हूँ जोगी ड्राइव कर रहा है तो मैं भी, मुझे अच्छा लगता है जोगी जब ड्राइव करता है तो मैं वीडियो ले सकती हूँ या you know relax होकर बैठ सकती हूँ। लेकिन जब मैं ड्राइव करती हूँ, मेन तो फोकस ड्राइविंग में ही रहता है।
यूएसए में ट्रक आपने सिर्फ पर डे एट आवर्स ही ड्राइव कर सकते हैं और बहुत सारे जगह पे इस तरह का ट्रक पार्किंग एरिया है जहाँ पर आप आई I mean mean, जो ट्रक ड्राइविंग करता है ड्राइवर लोग आके रेस्ट करता है और इस इधर पे नहाने का भी जगह है और रेस्टोरेंट भी है। उधर पे लोग खाना खाते हैं और नहाने के बाद अपने ट्रक के अंदर में सो जाते हैं। ये सिस्टम बहुत ही अच्छा है। न्यूयॉर्क स्टेट पे आपको बहुत जगह इस तरह का पॉन्ड्स देखने को मिलता है। अगर आपके प्रॉपर्टी में इस तरह का नेचुरल पॉन्ड है, आप मिट्टी से उसको फिल नहीं कर सकते हैं बाय लॉ, क्योंकि इसके अंदर में you know मछलियाँ और मेढक और बहुत कुछ है जो एनवायरनमेंट को हेल्प करता है अच्छा रखने के लिए। और देखते देखते देखिए हम लोग ऑलमोस्ट पहुंच गए हैं और उसके साथ ही कितना खूबसूरत सा सनसेट हो रहा है और स्काई में कितना सुंदर कलर बिखर रहा है। पूरा रास्ता आज अरमानी पीछे में सो रहा है। यूजुअली वो सोता नहीं है, लेकिन स्कूल में आज जिम था तो बहुत एक्सरसाइज भी करके आया है और उसी लिए पीछे में आराम से सो के आ रहा है। मैं जब वीडियो ले रही थी तो मैं नोटिस भी कर रही थी गाड़ी के सामने का शीशा अभी बिल्कुल you know गंदा हो गया है, क्योंकि स्प्रिंग और समर पे एनवायरनमेंट में बहुत सारे बग्स घूमते रहता है और वो लोग आकर गाड़ी में बैठने के लिए कोशिश करता है, लेकिन सेम टाइम में गाड़ी भी चलती है और वो लोग छोटा-छोटा प्राणी बैठ नहीं सकता है और देखने में भी ख़राब लगता है, लेकिन क्या करूँ। ये दो घंटे के ड्राइव में हम लोग बहुत सारे सिटीज़, विलेजेस और जंगल क्रॉस करते हैं। अब हम लोग क्रॉस कर रहे हैं एक छोटा सा गांव जहां पर लोग रहते हैं और इधर का फार्मर्स लोग बड़े-बड़े इक्विपमेंट्स यूज़ करते हैं, क्योंकि इधर पे पॉपुलेशन कम की कमी की वजह से ये लोग बड़े-बड़े प्रॉपर्टीज़ लेकिन अच्छे तरह से एग्रीकल्चर काम कर लेते हैं मशीन की सहायता से। अब देखिए ये छोटे-छोटे हाउसेस है, ये ट्रेलर हाउस एरिया है। इधर पे आप जगह रेंट पे रख सकते हैं। आप इधर पे रेंट पे ऑल ईयर राउंड रह सकते हैं, नहीं तो समर में आप आकर रह सकते हैं। ज़्यादातर समर में लोगों ने, पेरेंट्स लोग अपने बच्चे लोगों के साथ दो महीने की छुट्टी लेकर पूरा ऑल ओवर यूएसए घूमते रहते हैं। बहुत ही पॉपुलर चीज़ है इस तरह से बच्चों लोगों के साथ समर स्पेंड करने के लिए। होटल में रहना नहीं पड़ता है और इस तरह के जगह जगह सेफ और चीप भी है।
मैं न्यूयॉर्क में नोटिस की हूँ, न्यूयॉर्क स्टेट्स में फार्मर्स लोग सिर्फ मकई ही ग्रो करते हैं। अभी जस्ट विंटर ख़त्म हुई है और स्प्रिंग शुरू हुई है, तो विद इन ए वन और टू वीक्स में ये लोग ज़मीन तैयार करके मकई ग्रो करने के लिए तैयार हो जाएंगे। देखिए अभी एक फार्म हाउस आ रही है और उसमें दो बड़े बड़े पिलर्स लगे हुए हैं। न्यूयॉर्क स्टेट्स में विंटर चार से पाँच महीने हैं और यही पिलर के अंदर में एनिमल्स लोग के खाना कलेक्ट करके रखते हैं ताकि वो लोग भी खा सकें। Thank you so much आप मेरे ब्लॉग देखने के लिए। आप अगर नए हैं तो please subscribe to my channel और community में जाकर comment करके आएँ ताकि मैं आप लोगों को subscribe back कर सकती हूँ। अब हम लोग वेट कर रहे हैं, गैस लेने के बाद घर चले जाऊँगी। Thank you, bye bye.